नमस्कार, मैं रंजीत कुमार, आप देख रहे हैं Bihar Updates. मेरे साथ सुनील सर है, मौजूद हैं। सर, जिस प्रकार से बिहार की राजनीति गरमाई हुई है, 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट होने वाली है, उसके लेकर आरजेडी के स्पीकर हैं अभी तक इस्तीफा नहीं दिए हैं, इसके लेकर कलाश का बाजार लगातार गर्म है, इस पर सर क्या कहेंगे आप?
देखिए, बिहार की राजनीति बेशक बदलाव के दौर में चल रहा हो, लेकिन जो पिछले हफ्ते नीतीश जी ने शपथ लिया और शपथ लेने के बाद दो दिन पहले सीमित विस्तार किया है कैबिनेट का, तो सरकार अपने आप में अब यहाँ है। लेकिन रही बात फ्लोर टेस्ट करने की, तो संख्या बल मायने रखता है। मेरी जानकारी में जदयू और बीजेपी के पास उपयुक्त संख्या बल है जिससे सरकार सुरक्षित है और मेरी निजी राय में ये अपने फ्लोर पर भी नीतीश जी कामयाब होंगे पर्याप्त संख्या बल को प्रमाणित करने के लिए।
सर, ऐसे भी कहा जा रहा है कि जेडीयू के कुछ विधायक का जो फ़ोन है स्विच ऑफ किया गया है, स्विच ऑफ है, और कांग्रेस का जो विधायक है उनको हैदराबाद सर शिफ्ट कर दिया गया है।
बिल्कुल।
सोलह विधायक को शिफ्ट किया गया है, दो विधायक का अभी तक पता नहीं, एक विधायक आज भी पटना में है। तो इन सारे कला कयासों के बाजार में सर कहा जाता है कि जो लगातार जो राजनीति पल पल जो अप टू डेट पटना में बदल रही है, इसको लेकर क्या बीजेपी सक्षम तोड़ने के लिए लगा रही है या फिर नीतीश कुमार के हटाने के चक्कर में ये अंदर से सुगबुगाहट है? सर
नहीं, पहली बात आप इसको करेक्ट कीजिए कि बीजेपी या जदयू या एनडीए, इसको तोड़ने की जरूरत नहीं है, ये सुरक्षित है। अब तोड़ने की राजनीति जो मेरी समझ बता रही है, दो कारण हो सकता है। एक तो नीतीश जी की पार्टी जदयू की संख्या बल कम है, हो सकता है कि कांग्रेस विधायकों की जो शुरू में बात चल रही थी कि कांग्रेस के तेरह विधायक जदयू में शामिल होंगे और तब संख्या बल के अनुसार इनकी और मजबूत होंगे विधानसभा में नीतीश जी, क्योंकि आपको पता होनी चाहिए कि तीसरी बड़ी पार्टी है, दूसरी बड़ी, दो, दो बड़ी पार्टियां आरजेडी है, उसके बाद बीजेपी तीसरी बड़ी पार्टी है। लेकिन चूंकि मुख्यमंत्री बनते रहे हैं तो इनके अंदर में एक डर तो है, उसके लिए काम कर रहे थे। लेकिन अब की जानकारी में जो है ऐसा अभी कुछ होने नहीं जा रहा है और यही कारण है कि कांग्रेस अपने विधायकों को हैदराबाद या बिहार से बाहर, कि वो उस रेंज में ना आए कि तोड़ा जा सके। अभी झारखंड के भी विधायकों को हटाया गया था, यहाँ भी ये पुरानी परंपरा रही है। रही बात आरजेडी की, आरजेडी पूरी सख्ती के साथ लगी हुई है कि किसी ढंग से इनका टेस्ट, फ्लोर टेस्ट जो है उसमें असफल करें और इसके लिए कई तरकीब हो सकते हैं, पार्टी तोड़ना, गुट बनाना या विधानसभा से अनुपस्थित हो जाना। तो ये तमाम तरकीबों में आरजेडी लगी हुई होगी, या ऐसा मेरा मानना है, या जो सूचनाएं सूत्रों के हवाले से मीडिया कर्मियों के पास आ रही है तो आप भरोसा कर सकते हैं और ये बहुत जायज़ है।
आरजेडी बड़ी पार्टी है विधानसभा में, उसका फर्ज बनता है कि सत्ता और सरकार में वो शामिल रहे। तो हर व्यक्ति को सत्ता, हर पार्टी को सत्ता की जरूरत है। आरजेडी यदि ऐसा कर रही है तो मैं मानता हूं ये कोई गलत नहीं है, ये संसदीय परंपरा का हिस्सा है कि हम अपनी संख्या बल को कैसे बेहतर कर सके और सत्ता पर खुद को काबिज हो सकें। तो ये खेल चलेगा, लेकिन ऐसा आप जो देख रहे हैं कि संख्या बल में एनडीए पूर्ण है और आने वाले बारह तारीख को वो इसको पेश करने में या अपने की अपने संख्या बल को प्रमाणित करने में नीतीश कुमार सफल होंगे।
राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि मध्य प्रदेश की वाला हाल कहीं न कर देंगे यहाँ पर।
बिल्कुल यही तो है, एक डर लोड बढ़ाने की पुरजोर कोशिश आरजेडी के तरफ से हो रही है। तेजस्वी पहले भी कह चुके हैं कि खेला हुई, खेला खत्म नहीं हुआ है। मांझी जी का आया बयान खेला होने पर, और मंजे हुए प्लेयर हैं लालू जी के विषय में क्या कहना है। तो हर तोड़ की नीति पर वो काम कर रहे होंगे। मध्य प्रदेश में जिस तरह से बीजेपी सरकार बनाई थी कांग्रेस को तोड़कर, उसी ओर उनका इशारा होगा। अब देखना यह है कि कौन तोड़ पाने में सक्षम है, लेकिन सरकार सुरक्षित है क्योंकि अभी भी जो संख्या बल है वो पर्याप्त है। इनको फ्लोर टेस्ट में पास होने में को, कोई आ, मेरे हिसाब से कोई आशंका नहीं है।
सर, संख्या बल के हिसाब से अगर कहा जाए कि 128 में से चार मांझी जी हैं और एक निर्दलीय सुमित कुमार हैं, तो इसके बाद अगर आपके पास 123 की संख्या बच बच जाती है। ये अगर पाँच की संख्या में आरजेडी की तरफ चले आए तो 114 में पाँच जोड़ा जाए तो 119 की संख्या हो जाती है। उसके बाद एक आईएम वाले जो जो विधायक हैं उसकी बीस संख्या हो जाती है।
हम्म।
पहले से गोपाल मंडल नाराज है, वो कह रहे हैं कि पाँच करोड़ को रुपया देगा तो हम नहीं नहीं रखेंगे क्या, तो अपनी भाषा में उन्होंने कहा है।
बिल्कुल।
तो ऐसे ऐसे दो या तीन विधायक को आरजेडी अगर ऑफर देती है कि आइए हम आपको लोकसभा की सीट देंगे और कुछ नकदी देंगे, इस सब इन सारे सवालों में एक नए नए चीज़ तो उभर के आते हैं ना सर।
ये देखिए, ये कयास का दौर चल रहा है, चलना भी चाहिए, क्योंकि आपका ये कहना सही है कि मात्र एक दो के इधर से उधर होने के बाद सरकार सकते में आ जाएगी, लेकिन इन दो तीन के घटने से ज़्यादा की ज़रूरत आरजेडी को है। एज ए पार्टी कॉन्फिडेंट है, बीजेपी हो या जदयू हो, वो अपने आप में बहुत संतुष्ट है कि हमारे पास संख्या बल है। सुमित सिंह इकलौता थे निर्दलीय, उनको मंत्री पद दे दिया गया है। तो मेरा मानना है कि अब इनका कोई ऐसा कारण नहीं है कि वो दूसरे पाले में जाएं। रही मांझी की बात, मांझी के बेटे से आप, आपकी भी बात मैं कल या परसों वीडियो आपका देख रहा था, उन्होंने भी इनकार किया है। तो कयास तो लगाए जाएंगे, दबाव की राजनीति तो चलेगी, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा संख्या बल में बहुत मार्जिन के साथ रहते, ऐसी बात नहीं है। दोनों तरफ से बराबर की तैयारी है। बीस जरूर एनडीए है यूपीए के अपेक्षाकृत, और टूटने का जहां तक बात है तो दोनों तरफ से निशाने साधे जा रहे हैं। अब कौन शिकारी सफल होता है ये कहना मुश्किल है। अब देखिए, अब तो एक हफ्ते की बात है।
सर की बात से यह स्पष्ट हो चुका है क्योंकि लालू और तेजस्वी मिलकर भी नीतीश का कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। अब देखते रहिए बिहार अपडेट, तब तक के लिए नमस्कार।